मैं जेसी एगन हूँ, दो बच्चों की माँ हूँ, मेरी शादी को बारा साल हो गए हैं, और हाँ, मैं इसाई हूँ मैंने एक दिन हिजाब पहन कर देखा, वो फरवरी का महीना था फिर मैंने सोचा कि अगर मैं चालीस दिन तक इसे पहनूं तो कैसा रहे इससे मेरी बेटी को तो कोई परिशानी नहीं हुई, लेकिन जब पहले दिन हिजाब पहन कर मैं अपने बेटी को लेने स्कूल गई, तो वो मुझसे दूर चला गया दरसल मैं मजहभी एकता बढ़ाना चाहती थी और हिजाब पहन कर ये देखना चाहती थी, कि सामाजिक हाशे पर होने का एहसास कैसा होता है मैं जानती हूँ कि एरान में कुछ महिलाएं केवल हिजाब भी नहीं, बलकि अनिवार रूप से इसे पहनने के खिलाफ खड़ी हुई है और मैं उनका समर्थन्दी करती हूँ, मुझे लगता है कि एक महिला को ओधिकार है कि वो हिजाब पहने या ना पहने मैं चर्च में बच्चों के लिए काम करती हूँ, हिजाब पहनने के बाद पहले ही दिन मुझे चर्च के पादरी से मिलना था मैंने उन्हें बताया कि मैं 40 दिन तक हिजाब पहनने वाली हूँ, लेकिन वो बहुत सपोर्टिव नज़र आए हम चर्च के नियमों को लेकर बहुत कठोर नहीं है, जैसी को हमारा पूरा समर्थन है रोजमर्रा की जिंदगी में कई लोग मुझे हैरानी भरी नज़रों से देखते हैं, कई हिसायों ने मुझे भला बुरा भी कहा है जो भी लोग मुझे इंटरनेट पर भला बुरा कह रहे हैं, मुझे उनके साथ भी प्रेम करना सीखना है जोसी को कि लोग को बार टोग से लोगा मुझे है जब लोग भी लोग भी को लेखते हैं कमें लोग बुरा स्टकश्ब लोग फ्रेम कर द्रोग लोगी लोगरा काई लिए लेहा है